तो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है उन बच्चों के लिए जो क्लास ट्वेल्थ का सैंपल पेपर हिंदी में चाहते हैं, डिमांड कर रहे थे। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बच्चों क्लास ट्वेल्थ का जो आपका Political Science का सैंपल पेपर है 2021-22 सेशन का, यानी ये जो साल में पेपर होने वाला है आपका फर्स्ट टर्म का, ठीक है। तो उसका ये सैंपल पेपर सीबीएसई ने जारी किया है, इंग्लिश में जारी किया जाता है बच्चों ये सैंपल पेपर, लेकिन आपको हमारे चैनल पर हिंदी में देखने को मिलेगा। ये हम इसको कन्वर्ट करते हैं इंग्लिश टू हिंदी और उसके बाद इसका पूरा सॉल्यूशन बना करके आपको देते हैं। तो ऑलरेडी हिस्ट्री का जो है सो कि सैंपल पेपर अपलोड हो चुका है, Krishna Sir ने अपलोड कर दिया था। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका जो लिंक है वीडियो का वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हिस्ट्री का पूरा जो पेपर है आपका सैंपल पेपर, उसका सॉल्यूशन वाला वीडियो है वो हिंदी में वो भी, तो अगर आपने नहीं देखा है तो मतलब डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा और चैनल पर भी मिल जाएगा आपको। और यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं आपका Political Science यानी हिंदी में जिसको हम राजनीतिक विज्ञान कहते हैं, तो उसका ये सैंपल पेपर है 2021-22 सेशन का, कक्षा बारहवीं के लिए है, जिसके लिए आपको टाइम दिया जाता है आपका 90 मिनट का, और जो मार्क्स है वो 40 नंबर का है, मतलब यानी कि 40 मार्क्स का आपका मार्क्स वेटेज है इस सैंपल पेपर का। यानी कि जैसा आपका सैंपल पेपर होता है ना, हूबहू उसी फॉर्मेट में आपका जो है सो कि जो बोर्ड एग्ज़ाम होता है वैसा आता है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बहुत लंबा टाइम लगा मुझे इसे हिंदी में कन्वर्ट करने में, तो हर एक क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा। और एक छोटी सी बात मैं यहाँ पर और इंक्लूड करना चाहूँगा वीडियो को शुरू करने से पहले कि ये क्वेश्चन पेपर जो कह लीजिए आप सैंपल पेपर, वो सीबीएसई के द्वारा इंग्लिश में जो है सो कि दिया जाता है सभी बच्चों को, और हम इसको क्या करते हैं हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। तो कुछ शब्द ऐसे हो सकते हैं जो कि गलत हो, और हो सकता है कि मैं उस गलत शब्द को ही बताता चला जाऊं, तो आप मतलब ये कमेंट करने के बजाय कि सर आपने ये क्वेश्चन गलत बता दिया है, आप ये कमेंट कर दीजिएगा कि सर इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा, ठीक है। जिससे कि आप अगर एक पॉजिटिव कमेंट करेंगे तो चार बच्चे आपके कमेंट को लाइक करेंगे और आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ मेरे द्वारा दिया गया आंसर चार लोगों के काम आ रहा है। तो आई होप कि आप समझ गए होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये सामान्य निर्देश है, अगर आप पढ़ना चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं, अब ये सामान्य निर्देश दिए गए हैं, जनरल इंस्ट्रक्शंस आप इनको कह सकते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन बच्चों क्या पूछा गया है यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि नए स्वतंत्र देशों को किसी भी गठबंधन से दूर रहने का विकल्प मिला जब, यहाँ पर आपका खाली स्थान है, डैश बनाया गया। जो नए नए आज़ाद हुए देश थे उनको मतलब जो आपका अमेरिका था और यूएसएसआर था, यानी कि दो आपका गठबंधन था, इनसे दूर रहने का एक अलग ऑप्शन मिला, एक विकल्प मिला। जब किसका मतलब जब क्या बना, डैश बनाया गया, तो यहाँ पर चार ऑप्शन आप देख सकते हैं। पहला है नाटो, दूसरा है सेंटो, तीसरा है वार्सा संधि और चौथा है नाम यानी कि गुटनिरपेक्ष। नाम यानी कि नेम कह लीजिए, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपके सामने। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये डी वाला होगा, यानी कि नए स्वतंत्र देशों को किसी भी गठबंधन से दूर रहने का विकल्प मिला जब से नेम यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट शुरू हुआ, और नॉन अलाइन मूवमेंट कह लीजिए, और जिसको हिंदी में कहते हैं गुटनिरपेक्षता आंदोलन कह लीजिए, ये शुरू हुआ तब। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, यानी कि इसका सही आंसर ये डी वाला होगा, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे कि महाशक्तियों के लिए छोटे राज्य महत्वपूर्ण थे। तो जो महाशक्तियाँ थी उस टाइम पे, जैसे कि अमेरिका हो गया आपका और सोवियत संघ हो गया, तो उनके लिए छोटे जो राज्य थे वो महत्वपूर्ण थे। आखिर ऐसा क्यों था? तो यहाँ पर जो आपको एक चीज़ समझना होगा कि छोटे राज्यों से यहाँ पर बोला जा रहा है आपका छोटे देशों से। Political Science में राज्य का मतलब देश होता है, ये चीज़ समझ के चलिए आप, ठीक है। तो छोटे राज्य क्यों महत्वपूर्ण थे? तो तीन ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है। पहला है आपका महत्वपूर्ण संसाधनों के लिए, दूसरा है आपका क्षेत्र के लिए जो वहाँ का प्रायोरिटी कह सकते हैं उसके लिए, और तीसरा है आपका आर्थिक सहायता के लिए। तो इसके अंदर अब आगे देखेंगे तो यहाँ पर बोल रखा है कि सही विकल्प की पहचान करें। इसमें भी चार ऑप्शन दे दिया है आपका, तो इसका सही उत्तर ये फोर्थ वाला है, डी वाला इसका सही ऑप्शन होगा, पहला, दूसरा और तीसरा। यानी कि ये तीनों जो कारण यहाँ पर दिए हुए हैं ना बच्चों, ये जो तीनों कारण यहाँ पर दिए हुए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, कि महत्वपूर्ण आपका संसाधन कह लीजिए, क्षेत्र कह लीजिए या आर्थिक सहायता कह लीजिए, तो ये तीनों ही कारण महत्वपूर्ण थे कि जो महाशक्तियाँ थी वो छोटे राज्य को महत्वपूर्ण मानते थे। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था वीडियो के कि जो क्वेश्चंस है वो इंग्लिश में आता है, उसको हिंदी में ट्रांसलेट किया है, तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, ध्यान रखिएगा इस बात का। खैर 90% क्वेश्चंस जो मैंने सही से सेट किए हैं आपके लिए। तीसरा क्वेश्चन देखिए कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है। जो नीति आयोग है हमारा, उसके जो उपाध्यक्ष है उसकी नियुक्ति कौन करता है। पहला है प्रधानमंत्री, दूसरा है राष्ट्रपति, तीसरा है मुख्य कार्य जो कार्य अधिकारी होता है, और तीसरा है वित्त मंत्री। तो इनमें से कौन जो है सो कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति करता है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों तीसरे का, वो है प्राइम मिनिस्टर, यानी कि आपका ए वाला ऑप्शन सही होगा। प्रधानमंत्री जो है नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो होता है उनकी नियुक्ति करता है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, चौथा प्रश्न है कि सोवियत प्रणाली के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है सोवियत प्रणाली के बारे में। तो यहाँ पर ऑप्शंस भी आप देखते चलिए। पहला है सोवियत संघ में जटिल संचार था, ठीक है, संचार यानी कि कम्युनिकेशन सिस्टम कह लीजिए। अगला है आपका बी वाला, इसकी एक जटिल मशीनीकरण उत्पादन प्रणाली और परिवहन क्षेत्र जो इसे दुरुस्त क्षेत्रों की दक्षता के साथ जोड़ता था, यानी कि ये दूर दराज तक फैला हुआ था इसका जो कम्युनिकेशन सिस्टम था या संचार प्रणाली कह लीजिए, इस तरह से ही कहा गया है। तीसरा वाला ऑप्शन देखिए कि इसका एक घरेलू उपभोक्ता जो कि पिन से लेकर कार तक सभी चीज़ों को बनाता था, यानी कि ये कह लीजिए पिन से लेकर कार तक सभी चीज़ें बनाते थे। और अगला है कि डी वाला कि उन्नीस सौ बानवे में सोवियत संघ का विघटन हुआ। तो ये जो क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्थ क्वेश्चन, इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये डी वाला होगा। ये जो हुआ था आपका कि सोवियत संघ जो है उन्नीस सौ बानवे में सोवियत संघ का विघटन नहीं हुआ था, ये वाला आपका सही ऑप्शन होगा। तो सोवियत संघ के बारे में, सॉरी सोवियत प्रणाली के बारे में ये वाला ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो ये फोर्थ वाला ऑप्शन आप यहाँ पर सही का निशान लगा दीजिएगा। क्वेश्चन दोबारा से मैं बता देता हूँ कि ये जो था सोवियत प्रणाली के बारे में तीन बातें तो सही लिखी हुई थी, लेकिन फोर्थ वाला था कि ये उन्नीस सौ बानवे में विघटन वाला, तो ये चीज़ आपका गलत था, इसीलिए ये जो डी वाला ऑप्शन था वो सही था। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, डैश नीति आयोग द्वारा नीति अपनाई गई है, ठीक है, जो यहाँ पर डैश बोला गया है, अब वो क्या है वो आपको बताना है। पहला है मेक इन इंडिया, दूसरा है मेड इन इंडिया, तीसरा है स्टार्टअप इंडिया और चौथा है आयुष्मान भारत। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका मेक इन इंडिया, ठीक है। ये वाला जो है सो कि आपका पहला यानी कि ए वाला जो ऑप्शन है आपका मेक इन इंडिया वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, छठा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि गुटनिरपेक्षता यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट कह लीजिए का विचार रखने वाले तीन नेता कौन से थे हमारे। यहाँ पर आप चार ऑप्शन देख सकते हैं बच्चों छठे प्रश्न के अंदर। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो ए होगा, नेहरू थे, टीटो थे और नासिर जी थे हमारे, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है ये सातवां प्रश्न। सातवें प्रश्न के अंदर क्या पूछ रहा है हमसे कि पाकिस्तान ने अपना परमाणु परीक्षण कहाँ किया। पहला है आपका पटकाई हिल्सा में किया, हिल्स में किया सॉरी, दूसरा है आपका चंगई हिल्स में किया, तीसरा है नागा हिल्स में किया और उसी प्रकार से चौथा है आपका कारगिल हिल्स में किया। तो पाकिस्तान ने अपना जो है सो कि परमाणु परीक्षण वो कहाँ पर किया था वो आपको बताना है। तो पाकिस्तान ने जो अपना परमाणु परीक्षण किया था वो आपका कारगिल हिल्स में किया था, ठीक है। वैसे तो यहाँ पर जहाँ तक मुझे लग रहा है कि चंगाई हिल्स है, लेकिन यहाँ पर कारगिल हिल्स में भी मेरे को थोड़ा सा डाउट लग रहा है। तो एक काम कीजिए बच्चों, इसका आंसर आप कमेंट करके भी बताइएगा मुझे, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है अकॉर्डिंग टू मी कि ये चंघाई हिल्स होना चाहिए इसका आंसर, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो ये डी नहीं होगा, वैसे ये होगा आपका बी वाला चंगाई हिल्स। एक बार आप कमेंट करके बता दीजिएगा, मेरा आंसर ये बी है और मैं देखता हूँ कि आपका आंसर कौन सा होता है। मैंने ये वाला बोल दिया लेकिन ये नहीं होगा, डी नहीं होगा आपका।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों। अगला प्रश्न है आपका आठवां प्रश्न कि नए स्वतंत्र जो भारत के सामने, मतलब जो स्वतंत्र भारत के सामने नई चुनौतियाँ कौन सी आई? पहला आपका राष्ट्रीय एकता, दूसरा है औद्योगिकरण, तीसरा है जनसंख्या और चौथा है बेरोजगारी। तो जो आठवां प्रश्न है बच्चों, उसका जो सही उत्तर है वो ए है। जो नया नया हमारा जो भारत आज़ाद हुआ था तो आपको पता है कई रियासत, लगभग पाँच सौ पैंसठ रियासतों में टूटा हुआ था, ठीक है। तो उसको राष्ट्रीय एकता में, यानी कि भारत को एकता के सूत्र में बांधना, ये सबसे बड़ी चुनौती बनकर के सामने आई। तो इसका सही ऑप्शन हमारा होगा ए वाला, ए वाला, ठीक है, राष्ट्रीय एकता। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो जो आपका नौवां प्रश्न है बच्चों, इसका सी आंसर होगा, यानी कि जो वैश्विक मुद्दों पर तटस्थता की नीति का पालन करना, ये होगा इसका सही आंसर। जो आपका नौवां क्वेश्चन है ना, गुटनिरपेक्ष आंदोलन वाला, उसका, ठीक है। ध्यान से इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा से देख लीजिए, कौन सा कथन गलत है वो पूछा है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। दसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे। दसवां प्रश्न देखिए, उनकी स्थापना के काल, जो काल क्रमानुसार, यानी कि कह लीजिए सीरियल वाइज कह लीजिए, निम्नलिखित को व्यवस्थित करें। तो पहला है आपका विश्व व्यापार संगठन, दूसरा है एमनेस्टी इंटरनेशनल, तीसरा है राष्ट्रीय संघ और चौथा है आपका विश्व बैंक, यानी कि वर्ल्ड बैंक कह लीजिए। तो दो दसवां क्वेश्चन है आपका, उसका कुछ इस प्रकार से होगा कि नीचे देख लीजिए, मतलब ऑप्शंस भी दिया होना चाहिए लेकिन ऑप्शंस नहीं दिया इसमें, कोई बात नहीं, ये मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों दसवें का, वो होगा पहले तीसरा है आपका, यानी कि राष्ट्रीय संघ, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पे आएगा आपका चौथा, यानी कि वर्ल्ड बैंक। फिर उसके बाद आएगा आपका पहला, यानी कि विश्व व्यापार संगठन, ठीक है। फिर आएगा आपका आ, दूसरे वाला, यानी कि एमनेस्टी इंटरनेशनल। मैं दोबारा से बता देता हूँ, इसको अगर हम लोग काल क्रमानुसार लगाएंगे तो सबसे पहले हमारा बना था ये थर्ड वाला, यानी कि राष्ट्रीय संघ बना था पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे है ये विश्व बैंक, तीसरे नंबर पे आता है आपका विश्व व्यापार संगठन और चौथे नंबर पे आता है एमनेस्टी इंटरनेशनल। तो इस तरह से आप इसको काल क्रमानुसार यानी कि सीरियल वाइज लगा सकते हैं। आगे चलते हैं, ग्यारहवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के तहत परमाणु प्रौद्योगिकी के सुरक्षा और शांतिपूर्ण उपयोग से संबंधित है? ग्यारहवां प्रश्न है आपका। तो ग्यारहवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका सही उत्तर होगा सी, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी। ये आणविक ऊर्जा एजेंसी होता है वैसे तो, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु आणविक ऊर्जा एजेंसी, इस तरह से। तो ये सी वाला जो आंसर है इसका सही होगा। मैंने आपको बताया था ना कि ट्रांसलेशन में एक दो शब्द इधर उधर हो जाता है। आगे चलते हैं, बारहवां प्रश्न देखिए। बारहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारत ने किस वर्ष में पोखरण में अपना परमाणु परीक्षण किया था। यहाँ पर पूछ रहा है कि पोखरण में अपना परमाणु परीक्षण किया था, ठीक है।
तो दो बार भारत ने प्रयास किया था, एक तो 1974 में, एक उन्नीस में प्रयास किया था। तो सी वाला ऑप्शन इसका सही होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका तेरहवां प्रश्न। तेरहवां प्रश्न ये पूछ रहा है हमसे कि अरब स्प्रिंग निम्नलिखित में से किस देश से आगे नहीं बढ़ा था आपका? तो जो ईरान है ना, उससे आगे ये अरब स्प्रिंग नहीं बढ़ा था। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, चौदहवां प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है। चौदहवां प्रश्न यहाँ पर आप देख सकते हैं। चौदहवां प्रश्न ये पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से आ, कौन यूएसएसआर यानी कि Union of Soviet Socialist Republic Soviet संघ के विघटन का परिणाम नहीं है। चौदहवां प्रश्न, तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये होगा डी, मध्य पूर्व में संकट, ये आपका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों। अगला प्रश्न है पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि नेहरू की विदेश नीति के तीन मुख्य उद्देश्य थे। तो कड़ी मेहनत से जो हमने अर्जित संप्रभुता है उसकी रक्षा करना ये भी था, क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा करना ये भी था, तीव्र आर्थिक विकास को बढ़ावा देना ये था कि नहीं था? ये नहीं था। ठीक है, और भारत में पूंजी व्यवस्था स्थापित करना ये चीज़ है। तो पंद्रहवें का जो सही उत्तर होगा आपका ये तीसरा था, सॉरी, तीव्र आर्थिक विकास करना होगा। और ये जो है सो कि फोर्थ वाला नहीं होगा, भारत में पूंजी व्यवस्था को स्थापित करना ये वाला नहीं होगा, क्योंकि पूंजीवादी व्यवस्था हम तो चाहते नहीं थे, हमारे यहाँ पे मिश्रित व्यवस्था है, पूंजीवादी और समाजवादी दोनों है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों पंद्रहवें का वो सी होगा आपका, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक है, चौथे वाला इसका सही उत्तर नहीं होगा भारत के अंदर, अगर हम लोग नेहरू की बात करें तो। आगे देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न क्या बोल रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन भारत और चीन के बीच विवादित स्थल है। तो आपको पता ही होगा बच्चों, सोलहवां प्रश्न के अंदर जो सही उत्तर होगा आपका लिपुलेख दर्रा जो है हमारा, लिपुलेख पास बोलते हैं इंग्लिश में, ये विवादित स्थल है। और वर्तमान समय में अगर आप देखेंगे ना तो गलवान घाटी में भी काफ़ी हंगामा हुआ था पिछले 2020 के टाइम पे, लेकिन इसका सही उत्तर है आपका डी वाला। आगे चलते हैं, सत्रहवां प्रश्न देखते हैं बच्चों। सत्रहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि निजाम हैदराबाद के लिए स्वतंत्र दर्जा चाहता था, उन्होंने नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में मतलब कह लीजिए भारत के साथ ठहराव समझौता कहाँ था, जबकि भारत सरकार के साथ बातचीत चल रही थी। तो ये एक बात बता रहा है, तो इसके अंदर कई सारे ऑप्शन है, आप देख सकते हैं सत्रहवें क्वेश्चन के अंदर। तो ये बोल रहा है कि कितने वर्षों तक ये बातचीत या ये समझौते के बारे में ये चला था, डिस्कशन वगैरह ये सारी चीज़ें।
तो ये बातचीत जो चली थी हमारी, वो इसका सही उत्तर होगा पहला एक वर्ष तक इसके बारे में बातचीत वगैरह चली थी हमारा, ठीक है। हैदराबाद निजाम से संबंधित है आपका ये क्वेश्चन। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अट्ठारहवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे कि किसी देश की विदेश नीति उसकी आर्थिक नीति का परिणाम है, ये टिप्पणी किसके द्वारा की गई थी? तो ये चार ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई और चरण सिंह जी, ठीक है। तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका ये सेकंड वाला, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये कथन कहा गया था आपका। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए, शीत युद्ध का चरम बिंदु था, ये उन्नीसवां प्रश्न है आपका कि शीत युद्ध का चरम बिंदु क्या था भाई? तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों उन्नीसवें का वो होगा क्यूबा मिसाइल संकट, यानी कि क्यूबा मिसाइल क्राइसिस, आप इसका सही उत्तर लगा सकते हैं। तो आई होप बच्चों यहाँ तक आपको पसंद आ, मतलब वीडियो आ रहा होगा और समझ में भी आ रहा होगा। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और पूछ सकते हैं आप कमेंट करके, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितना ज़्यादा लाइक होगा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियो हमारा बनाने के लिए, ठीक है। इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, क्योंकि ऐसा कंटेंट शायद ही आपको यूट्यूब पे देखने को मिले। बीसवां क्वेश्चन देखिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है आपका? तो बीसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर है ये सी है, ये गैर सरकारी संगठन है, ठीक है, एमनेस्टी इंटरनेशनल। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, इक्कीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित कथन में से एक को चुने। जो आपका इक्कीसवां प्रश्न है वो ये बोल रहा है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों, ये जो आपका थर्ड वाला है ना, इक्कीसवां प्रश्न का सही उत्तर होगा कि जो आपका रियासतों की संख्या थी वो पंद्रह पाँच सौ बारह थी। वैसे तो पाँच सौ पाँच सौ बारह नहीं थी, मतलब ज़्यादा थी, लेकिन आपका सी बी एस ई के अकॉर्डिंग इसका सी आंसर होगा, ठीक है, सी बी एस ई ने जो आपका बताया है उसके अकॉर्डिंग। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, यहाँ पर है बाईसवां प्रश्न, भारत चीन संघर्ष का विपक्षी दलों पर क्या प्रभाव पड़ा? तो चार ऑप्शन यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। पहला ये चारों है कि सीपीआई जो कि सोवियत संघ के पक्ष में भी कांग्रेस के साथ खड़ा था, एक तरह से कह लीजिए निष्ठा बढ़ी थी, इस तरह से है। तो ये जो क्वेश्चन है आपका बाईसवां प्रश्न, बाईसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा डी, जो कि आपका डी वाला ऑप्शन देख सकते हैं कि नागालैंड को राज्य का दर्जा दिया गया था। इसका क्वेश्चन का सही उत्तर ये वाला होगा। आगे चलते हैं, आ, मतलब ये जो डी है यहाँ पर आप देख सकते हैं आई ओनली, मतलब ये वाला एरा, ठीक है, मैं केवल कह सकते हैं। नीचे दिए गए ये जो है ना, इनमें से आपको सही उत्तर देना होता है, तो इसका जो ऑप्शन डी है आपका यही सही उत्तर होगा, ये है ना, ठीक है।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, तेईसवां प्रश्न। तेईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि रूसी क्रांति पूंजीवाद के विपरीत आदर्शों और समाज की आवश्यकता से प्रेरित थी। तेईसवां प्रश्न है आपका। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये ए है आपका, समाजवाद और समतावादी, ये आपका सही ऑप्शन होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, चौबीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। चौबीसवां प्रश्न बोल रहा है हमसे, ठीक है। तो चौबीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये बी होगा कि जम्मू कश्मीर विलय के दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार था, वो आज़ादी के समय तैयार नहीं था, तो ये चीज़ है आपका। आगे चलते हैं, अब देखिए हम आ चुके हैं सेक्शन बी के अंदर। सेक्शन बी आप देख सकते हैं, इसके मैं बोल रहा है कोई भी बीस प्रश्न को आपको हल करना है, लेकिन मैं आपको सारे प्रश्नों के उत्तर बताऊंगा। और आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ वीडियो को बनाने में, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, डेढ़ दो घंटे तक का वीडियो चला जाएगा अगर मैं डिटेल में हर एक चीज़ को समझाने लग गया तो, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको राइट आंसर बता करके चल रहा हूँ। बाकी आप क्वेश्चन को पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ के समझ सकते हैं डिटेल में। वैसे तो मैं समझा ही दे रहा हूँ जितना समझाने की ज़रूरत है, लेकिन अगर आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो समझ सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, पच्चीसवां प्रश्न है कि शीत युद्ध के दौरान आ, मतलब युद्ध क्यों नहीं हुआ। पच्चीसवां प्रश्न ये बोल रहा है हमसे। तो पहला है आपका इसका ऑप्शन कि प्रतिरोध के सिद्धांत के कारण। ये कहता है मतलब युद्ध नहीं हुआ क्योंकि दोनों ही देश परमाणु संपन्न थे। अगर एक देश दूसरे देश पर परमाणु हमला करता है तो दूसरे देश के पास इतना ताकत रहता है कि वो पहले देश को ख़त्म कर सके। परमाणु नीति यही कहते हैं, इसीलिए युद्ध नहीं हुआ आपका, ठीक है। आगे चलते हैं, छब्बीसवां प्रश्न देखिए। छब्बीसवां प्रश्न है कि रूस जो है यूएसएसआर का उत्तराधिकारी क्यों बना। छब्बीसवां प्रश्न है। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों, रूस जो है क्यों नहीं मतलब बना उसका, छब्बीसवें प्रश्न का जो है सो कि सही उत्तर है आपका फोर्थ वाला, बी एंड डी ओनली। ये जो है ना B and D only, B and D क्या है तो बी, बी देखिए, इसे संयुक्त राष्ट्र जो उसमें है ना संयुक्त राष्ट्र संघ जो कह लीजिए, उसमें सोवियत सीट जो है विरासत में मिली, यानी सोवियत संघ की जो सीट थी वो विरासत मिली। और बोरिस येल्त्सिन जो थे गोर्बाचेव की तुलना में अधिक करिश्माई थे और नीचे दिए गए, ठीक है, यहाँ तक है। तो जो बोरिस येल्त्सिन थे वो गोर्बाचेव जो थे उनके तुलना में अधिक करिश्माई थे। तो ये बी और डी वाला जो है ऑप्शन सही होगा। आगे चलते हैं, सत्ताईसवां प्रश्न देखिए बच्चों, सत्ताईसवां प्रश्न 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन के बाद से इस सिद्धांत को स्वीकार किया गया था कि राज्यों का पुनर्गठन भाषाई आधार पर होगा। इसके बावजूद आज़ादी के बाद नेता इसके खिलाफ क्यों थे? तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शन देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे चार ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवें का ये देख सकते हैं।
तो इसका जो है सो कि सही उत्तर होगा सत्ताईसवें का सी, पहला और दूसरा केवल। ठीक है, तो पहला और दूसरा क्या है ये देख लीजिए। पहला और दूसरा इसमें बताया गया है कि पहले आज़ादी और विभाजन के बाद चीज़ें बदल गई हैं और व्यवस्था सॉरी व्यवधान और विघटन का कारण बन सकता है, ये चीज़ है आपका। तो इसीलिए आपको कह सकते हैं इसका सही उत्तर ये होगा। आगे चलते हैं अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि शीत युद्ध की समाप्ति के वर्षों में कह लीजिए बाद में भी मध्य एशियाई गणराज्य वैश्विक स्तर पर अवसर की उपलब्धता तक नहीं पहुंच पाया, क्यों? ठीक है, अट्ठाईसवां प्रश्न है आपका ये। तो अट्ठाईसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका सोवियत जो है सो कि प्रभाव की पृष्ठभूमि के कारण। ये पहला आपका ऑप्शन जो है अट्ठाईसवें का सही होगा। ठीक है, अकॉर्डिंग टू सीबीएसई का आंसर की में ये बताया गया है, लेकिन मुझे ये नहीं लग रहा है। ठीक है, ये जो है ये इसका ऑप्शन बी होना चाहिए, जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन है ना आपका, देशों में सत्तावाद के कारण ये ऑप्शन होना चाहिए। जो हिंदी में मैंने ट्रांसलेट किया उसके अंदर आपका ए आ रहा है, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बी, देशों में सत्तावाद के कारण, ये चीज़ है अकॉर्डिंग टू मी। बाकी आप एक बार इंग्लिश वाले में देख लीजिएगा उसमें क्या बोल रहा है। अगला है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को रियासतों के एकीकरण का आ, काम सौंपा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा तर्क सही नहीं है? तो यहाँ पर आप देखिए उनतीसवें में, उनतीसवें में क्या बोल रहा है हमसे, इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये होगा आपका सी होगा कि मुस्लिम लीग चाहती थी कि एकीकरण का कार्य सरदार वल्लभ भाई जी को सौंपा जाए, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। तो ये ऑप्शन आपका सही होगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, तीसवा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि भारत सरकार ने 1970 में सोवियत संघ के साथ संधि पर हस्ताक्षर क्यों किया? ठीक है, 1970 के टाइम पे भारत सरकार ने संधि पर हस्ताक्षर क्यों किया? तो इसका जो सही उत्तर है वो ए है आपका, बांग्लादेश संकट के दौरान भारत को राजनी कह लीजिए राजनयिक और सैन्य सहायता चाहिए, यानी पॉलिटिकल भी और आप कह लीजिए सेना यानी आर्मी के थ्रू भी सहायता की आवश्यकता थी, इसीलिए 1971 में भारत और सोवियत संघ के बीच में समझौते हुए थे उस टाइम। इकतीसवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, इकतीसवां क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं हमसे कि नीति आयोग के बारे में इन कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, यहाँ विदार लिखा है तो यहाँ पर विचार समझ लीजिएगा, थोड़ा सा यहाँ मिसटाइप हो गया है क्योंकि ये ट्रांसलेट किया हुआ सैम्पल पेपर है इसलिए। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि गलत कथन का पता लगाना है हम लोगों को। जो आपका इकतीसवां क्वेश्चन है उसके अंदर है, हमें हमें जो गलत कथन है इसके अंदर उसका पता लगाना है। तो पहला ए वाला जो हमारा है वो है नीति आयोग केंद्र सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है। बी है नीति आयोग सहकारी संघवाद की भावना को सुनिश्चित नहीं करता है। तीसरा है आपका आप देख सकते हैं यहाँ पर कि भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष है, ठीक है, यानी अध्यक्ष की बात कर रहे हैं यहाँ पर। और अगला है हमारा कि डॉक्टर राजीव कुमार नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष है। तो जो ये इकतीसवां क्वेश्चन है बच्चों, उसका जो सही उत्तर होगा ये बी वाला होगा कि नीति आयोग सहकारी संघवाद की भावना को सुनिश्चित नहीं करता है। ठीक है, क्वेश्चन एक बार दोबारा से पढ़ लेंगे बच्चों कि नीति आयोग के बारे में इन कथनों पर हमें विचार करना है। कथन जो गलत है उसका हमें पता लगाना है। तो जो ये बी वाला कथन है वो गलत है कि नीति आयोग सहकारी संघवाद की भावना को सुनिश्चित नहीं करता है। ठीक है, ये बल्कि करता है। तो I hope कि ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा बच्चों आपको। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। अगला प्रश्न हमारा बत्तीसवां प्रश्न है। बत्तीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे बच्चों कि शॉक थेरेपी एक घटना से जुड़ी हुई है। ठीक है, तो जो बत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा आपको बच्चों वो होगा आपका सी, यानी कि ये जो आपका यूएसए ने साम्यवाद को जड़ से ख़त्म करने की योजना बनाई थी, तो उसी के बाद से आपका शॉक थेरेपी का कहीं ना कहीं जन्म हुआ था। अगर आपको आपने जो पढ़ा होगा उसमें से याद होगा आपको तो ठीक है, तभी आपका शॉक थेरेपी का जन्म हुआ था। जी, शॉक थेरेपी का अर्थ यही होता है कि एक हाथ से मतलब कह लीजिए मलहम लगाना और दूसरे हाथ से थप्पड़ मारना, इस टाइप का है। तो I hope ये क्वेश्चन भी आप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, तैंतीसवां प्रश्न। थोड़ा सा शब्द इधर उधर है प्रश्न के अंदर, वो मैं आपको बता देता हूँ। शब्द सबसे बड़ा गराज सेल जो है हमारा इतिहास में बिक्री किससे संबंधित है, यानी ये कह रहा है कि गराज सेल जो है हमारा वो किससे संबंधित है। तो जो आपका गराज सेल है इसका डी वाला ऑप्शन सही होगा, वो शॉक थेरेपी से संबंधित है। तो I hope कि आपको ये तैंतीसवां क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, आप देखिए यहाँ पर वो वाले क्वेश्चन आ गए हैं जिसमें रीज़न दिया होगा और मतलब कारण, रीज़न यानी कि कारण, और उसके बारे में हमें बताना होगा। तो एक बारी मैं आपको बता देता हूँ, पहले क्वेश्चन देखिए क्या है, चौंतीसवां क्वेश्चन कि शीत युद्ध ना तो युद्ध था, ना तो युद्ध था और ना ही सशस्त्र सैन्य संघर्ष था और ना ही शांति की स्थिति थी, यह बल्कि असहज शांति की स्थिति थी। अब देखिए कारण बता रखा है, कारण में क्या बोला है कि शीत युद्ध चतुर चा, चालो प्रचार प्रति जो हमारी गतिविधियाँ हैं और राजनयिक संघर्षों से नहीं लड़ा जा रहा था। राजनयिक मतलब होता है, मैंने पॉलिटिकल बोल दिया था आपको, लेकिन राजनयिक जो होता है वो कूटनीतिक रूप से होता है, एक तरह से कह सकते हैं आप, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो इसके अंदर हमें इसके जो है सो कि सही ऑप्शन बताना है इसका कि ये, ये जो क्वेश्चन है चौंतीसवां, इसका आ, सही आंसर या ऑप्शन कौन सा होगा चौंतीसवें का। तो जो चौंतीसवें का सही ऑप्शन या उत्तर कह लीजिए वो होगा आपका डी वाला, यानी कि अभिकथन सही है लेकिन कारण गलत है, ठीक है। ये जो ये जो दिया हुआ है ना अभिकथन, ये वाला सही है, लेकिन ये जो कारण है ना, ये गलत है हमारा। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा कि शीत युद्ध चतुर चाल प्रचार गतिविधियों और राजनीतिक संघर्षों से नहीं लड़ा जा रहा था, तो इससे लड़ा जा रहा था, ये कारण हमारा गलत है, कथन बिल्कुल सही है। तो आप समझ रहे हैं ना, यानी कि ये कथन दिया गया है, ये कारण दिया गया है, इन्हीं में से पूछता है कि कौन सा गलत है कौन सा सही है। तो ये क्वेश्चन भी I hope आपको क्लियर हो गया होगा। कुछ भी अगर छोटा बहुत मतलब थोड़ा बहुत समझ ना आए, छोटी मोटी चीज़ें, तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। और अगला प्रश्न देखिए, पैंतीसवां प्रश्न है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने किस स्थिति को नई विश्व व्यवस्था करार दिया? ठीक है, नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी, एक तरह से आप ये कह सकते हैं। तो अगला जो है आपका, इसका जो आंसर बनेगा ये पैंतीसवें क्वेश्चन का, ये ए बनेगा, संयुक्त राष्ट्र में ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म की अनुमति दी थी। इस चीज़ को यहाँ पर आप इंक्लूड कर सकते हैं। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा, यानी कि संयुक्त राष्ट्र ने क्या किया था, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म की अनुमति दी थी, ये वाला चीज़ है आपका। ठीक है, यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र में नहीं है, यहाँ ने कर दीजिए आप। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं हमसे। छत्तीसवां प्रश्न है कि अरब स्प्रिंग का परिणाम था, क्या परिणाम था छत्तीसवें प्रश्न में ये पूछ रहे हैं हमसे। तो इसका जो सही आंसर है बच्चों ये ए वाला होगा, निरंकुश तानाशाही जो था अरब स्प्रिंग का परिणाम था आपका। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों। अगला प्रश्न है हमारा सैंतीसवां प्रश्न। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीति आयोग फेडरेशन को बढ़ावा देने के लिए एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है, जहां सरकार तकनीक की मदद से कार्य करती है। सही विकल्प का चयन करना है हम लोगों को सैंतीसवें प्रश्न के अंदर। तो सैंतीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये सी होगा, सहकारी सुविधाकर्ता, इसके अंदर ये वाला जो है सो कि सही आंसर होगा आपका। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको सही समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अड़तीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। अड़तीसवां प्रश्न पूछ रहा है कि योजना आयोग को नीति आयोग द्वारा क्यों बदल दिया गया। अड़तीसवें प्रश्न के अंदर हमसे ये पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर है विकास की कठिन चुनौतियों से निपटने के लिए और अधिक जो प्रयास की आवश्यकता थी। ये चीज़ें जो विकास की कठिन चुनौतियां थी उसको उससे निपटने के लिए और अधिक प्रयास की आवश्यकता थी, इसीलिए इसका नाम बदल दिया गया। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, उनचालीसवां प्रश्न देखते हैं। अड़तीसवां प्रश्न हमने देख लिया। उनचालीसवां प्रश्न ये पूछ रहा है कि विश्व की समकालीन वास्तविकताओं को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र किस प्रकार अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। उनचालीसवें प्रश्न में हमसे ये पूछ रहा है। तो उनचालीसवें प्रश्न का सही उत्तर है ए वाला, यानी कि मानव अधिकारों के उल्लंघन के बारे में अधिक मुखर होकर और परिवर्तन का आह्वान करके, ठीक है, यानी और भी ज़्यादा इन चीज़ों में एक्टिव होकर के जो हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ है वो और भी ज़्यादा अच्छी भूमिका निभा सकता है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, अब दावा वाला और वही कारण वाला प्रश्न आने लग गया। यहाँ पर चालीसवां प्रश्न है हमारा कि दावा कर रहा है कि अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन 12 राज्यों का एक संघ था जिसने घोषणा की कि यूरोपीय यूरोप या उत्तरी अमेरिका में उनमें से किसी एक पर सशस्त्र हमले को उन सब पर हमला माना जाएगा। तो यहाँ पर दावा जो कर रहा है वो क्या कर रहा है, सही कर रहा है कि गलत कर रहा है, वो हम बताएँगे अभी। और कारण देखिए, कारण क्या बोल रहा है कि प्रत्येक राज्य दूसरे की मदद करने के लिए बाध्य होगा, ठीक है। तो जो चालीसवां प्रश्न है इसका ए वाला आंसर होगा, यानी कि अभिक अभिकथन और कारण दोनों ही सही है और कारण अभिकथन की सही व्याख्या है, ठीक है। तो I hope कि ये चालीसवां प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, इकतालीसवां प्रश्न देखिए, इसमें भी कुछ दावा कर रहा है। दावा ये कर रहा है कि शांति बनाए रखने में अंतर्राष्ट्रीय संगठन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और कारण क्या बोल रहा है हमारा कि कारण बोल रहा है कि देशों में एक दूसरे के साथ संघर्ष और मतभेद है, ठीक है। तो इकतालीसवां प्रश्न के अंदर ये बोल रहा है, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये बी वाला होगा बच्चों कि अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कारण अभिकथन की सही व्याख्या नहीं है, ठीक है बच्चों। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, फिर एक दावा कर रहा है एक क्वेश्चन हमारा बयालीसवां प्रश्न। बयालीसवां प्रश्न क्या दावा कर रहा है कि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्यों के पास एक वोट है, हालाँकि स्थायी सदस्य नकारात्मक तरीके से मतदान कर सकते हैं, ये हमारा दावा किया जा रहा है। लेकिन कारण क्या बोल रहा है कि विकासशील दुनिया में विकास के कई अलग-अलग स्तरों पर देश शामिल है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बच्चों, आपका जो ये बयालीसवां प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा बी वाला, यानी कि अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कारण अभिकथन की सही व्याख्या नहीं है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये बयालीसवां क्वेश्चन समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न तैंतालीसवां प्रश्न, फोर्टी थ्री वाला जो हमारा प्रश्न है, फोर्टी थ्री वाला जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं एक बारी। तैंतालीसवें प्रश्न का तो दावा कर रहा है कि सोवियत संघ प्रशासनिक और राजनीतिक अर्थों में भी स्थिर हो गया था, ये हमारा दावा किया जा रहा है। और कारण क्या बोल रहा है, कारण ये बोल रहा है कि सोवियत व्यवस्था समाजवाद की विचारधारा पर आधारित है हमारा। तो तैंतालीसवें प्रश्न में ये बोला जा रहा है। तो इसका जो सही उत्तर होगा ये हमारा बी वाला होगा, यानी कि अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कारण अभिकथन की सही व्याख्या नहीं है। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, ये हमारा चौवालीसवां प्रश्न है। चौवालीसवें प्रश्न में क्या पूछ रहा है हमसे कि जहाँ तक सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत के दावे का संबंध है, गलत तर्क या तर्कों की संख्या चुने, ये चीज़ है यहाँ पर। तो आगे देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों चौवालीसवें प्रश्न का, इसका पहला वाला जो ऑप्शन है ये सही उत्तर होगा। देखिए क्या बोल रहा है कि भारत ने संयुक्त राष्ट्र में वित्तीय योगदान दिया है और इसके भुगतान पर हमेशा लड़खड़ाता रहता है, ये चीज़ है। मतलब कहने का मतलब ये है कि भारत ने वित्तीय योगदान तो दिया है, लेकिन भारत का जो कहीं ना कहीं यूएनओ में भागीदारी है वो थोड़ा कम रहता है, लगभग एक परसेंट के आसपास। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, वही चीज़ है यहाँ पर, तो मैं गलत हूँ, यहाँ पर ए वाला आप सही निशान लगा देंगे कि मैं गलत हूँ, ठीक है। ये A is I is incorrect कह सकते हैं आप, 44 वाला जो हमारा क्वेश्चन है। आगे चलते हैं पैंतालीसवां देखिए, पैंतालीसवां क्या दावा कर रहा है, पैंतालीसवां क्वेश्चन क्या दावा कर रहा है कि नीति आयोग एक गैर संवैधानिक निकाय है। कारण बोल रहा है कि भारत के मुख्यमंत्री नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष है, ठीक है। दावा और कथन आपने देख लिया, आ, कारण देख लिया आपने। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों आपका पैंतालीसवें का, ये सी सही है, इसका अभिकथन सत्य है परंतु कारण असत्य है आपका, ठीक है, ये चीज़ है। आगे चलते हैं अब छियालीसवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को अब, निम्नलिखित में से किस मामले में अंतर्राष्ट्रीय संगठन मदद करता है, आप कह सकते हैं। छियालीसवां प्रश्न ही हमसे बोल रहा है। तो यहाँ पर कई सारे वो दे रखे हैं, कारण दे रखे हैं, जैसे बेहतर रहने की स्थिति, लोकतांत्रिक देश की स्थापना के लिए, बहुत सारे और चीज़ें, दो तीन ऑप्शंस और दे रखे हैं आपके छियालीसवें प्रश्न में। तो जो छियालीसवां प्रश्न है उसका जो सही उत्तर होगा वो नीचे चले अगर हम लोग, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये डी वाला होगा, यानी कि बी एंड सी दोनों सही उत्तर है इसका, ये जो है ना डी वाला सही उत्तर होगा, बी एंड जो है सो कि सी। तो बी और सी क्या है हमारा, कि शांति और युद्ध के मामले में मदद करता है और मानव अधिकारों के उल्लंघन को रोकने के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय हमारा संगठन है वो मदद करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अब अगला प्रश्न देख लेते हैं, 47 यानी सैंतालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। सैंतालीसवां प्रश्न देखिए, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, अगर एक थोड़ा अगर आप पढ़े हो तो, कि भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का नकारात्मक प्रभाव पड़ा। अब जो सैंतालीसवां प्रश्न है उसका आंसर जो है ये डी वाला है कि देश के कई क्षेत्रों में छोटे अलग राज्यों के गठन की मांग को लेकर आंदोलन शुरू हो गए थे, जो भाषाई आधार पे जो अलग-अलग राज्यों का मांग हो रहा था उस चीज़ को लेकर के। आई होप के क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए बच्चों, अड़तालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि नेहरू युग के दौरान हमारे देश में कुछ राजनीतिक दलों और समूहों ने क्यों माना कि भारत को अमेरिका के नेतृत्व वाले ब्लॉक के साथ अधिक मित्रता होनी चाहिए। अड़तीस, अड़तालीसवां प्रश्न हमारा ये कह रहा है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है ये वाला, ए वाला, यानी कि ये कह रहा है कि क्योंकि अमेरिका गुट ने लोकतंत्र समर्थन होने और पूंजीवाद को बढ़ावा देने का दावा किया था। अमेरिका में आज भी लोकतंत्र है और वहाँ पर पूंजीवादी व्यवस्था चलती है, इसका दावा उन्होंने किया था, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर बोला गया कि अमेरिका के साथ मित्रता बढ़ाओ। आप आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न सेक्शन सी से आने वाला है हमारा। सेक्शन सी के अंदर किन्हीं दस प्रश्नों के उत्तर देने हैं, लेकिन संभवतः मैं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको देने का प्रयास करूंगा। 49 वाला जो हमारा क्वेश्चन है उसके अंदर, ठीक है। तो देखिए उनचासवां प्रश्न है ये। उनचासवें प्रश्न बोल रहा है कि नीचे दिया गया जो हमारा चित्र है ना, उसको एक बार देखिए और उसके उत्तर दीजिए। तो ये चित्र आप एक बार ध्यान से देख लीजिए बच्चों। चित्र के अंदर एक नेता बैठा हुआ है और चारों तरफ से कई सारे नेता बैठे हुए हैं। इस तरह से चित्र आपको लग रहा होगा, ठीक है। तो इस चित्र को देख लिया आप हमने। अब इस चित्र से संबंधित क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे कि स्वतंत्रता के बाद भाषाई मांग के कारण बनने वाला पहला राज्य कौन सा था आपका भाषाई आधार पे, तो वो था आपका आंध्र प्रदेश। आई होप कि क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, ये वाला प्रश्न जो है सो कि मैं दृष्टिबाधित लोग जो हैं उनकी बहुत इज्जत करता हूँ, वो एक दिव्यांग है, आपको पता ही होगा, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ इंक्लूड कर दूँ, कई बच्चे बोर्ड एग्जाम में तो नहीं, लेकिन हाँ बोर्ड एग्जाम से पहले एक गलती करते हैं कि जो दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए प्रश्न होता है दिव्यांगों के लिए, वो प्रश्न भी करके आ जाते हैं। तो दिव्यांग जनों के लिए जो प्रश्न है उनका आंसर आपको नहीं देना है। लेकिन यहाँ पर मैं इसका आंसर आपको दे देता हूँ। ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है, ये दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए है कि केंद्र सरकार ने राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति कब की थी, ठीक है। तो जो इसका उत्तर है वो उन्नीस सौ तिरपन में, यानी कि डी इसका सही उत्तर होगा आपका। तो I hope कि आपको क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं, आप देखिए पचासवां क्वेश्चन है आपका। पचासवां क्वेश्चन देखिए, पचासवें क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि नीचे दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए, अध्ययन कीजिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये चित्र वो जो है ना, इसको बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, एकदम आंखें खोल करके देख लीजिए, ठीक है। देख लिया, चलिए अब इसका उत्तर देते हैं। अब देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि यह लोगो किसका प्रतीक है। ये जो लोगो है यहाँ पर आपने देखा वो किसका प्रतीक है, तो ये विश्व शांति का प्रतीक है। किसका प्रतीक है? विश्व शांति का। अब चलते हैं इक्यावनवें क्वेश्चन के अंदर। इक्यावनवा क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि नीचे दिए गए कार्टून का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। नीचे दिया गया जो कार्टून है उसी का अध्ययन करना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का जो आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पर देख क्या कह रहा है ये कि ये संदेश यह तस्वीर देता है, यानी कि क्या ये मतलब ये जो तस्वीर है वो क्या संदेश दे रहा है आपका। यहाँ पर इसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है। तो चार ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्यावनवें क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है कि ये बी वाला इसका सही उत्तर होगा कि दुनिया को नियंत्रित करने के लिए सैन्य शक्ति का उपयोग करता है। कौन करता है हमारा? अमेरिका, और यूएनओ का भी साथ ले लेता है उसके अंदर। ये करता है नहीं, अमेरिका नहीं है इसके अंदर, ध्यान से देखिए, दुनिया को नियंत्रित करने के लिए सैन्य शक्ति का उपयोग करता है। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे ना बच्चों, तो एक चीज़ यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर यूएनओ है, है ना, यहाँ पर वॉर है, और ये बीच वाला आदमी कौन है? बीच वाला आदमी कौन है आपका? जो देखिए मैंने मतलब बहुत बार पढ़ाया है आपको, और आपने आपको ये भी पता होगा कि जो अमेरिका है ना वो एक तरह से कह सकते हैं अमेरिका की कठपुतली कह सकते हैं यूएनओ है, क्योंकि यूएनओ किसकी भूमि पर बसा हुआ है, वो आपका अमेरिका भूमि पर, ठीक है। इस चीज़ को लेकर के समझिए, तो ये चीज़ है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा है कि ये जो संदेश है इसके अंदर कई सारे संदेश है, जैसे वॉर है आपका, यूएन लिखा हुआ है, if the right one don't get you, तो इस तरह से they then they left one will war, इस तरह से लिखा हुआ है संदेश। तो ये तस्वीर देता है। अब क्या संदेश देता है ये तस्वीर, तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया है, ये जो इक्यावनवा क्वेश्चन है इसके अंदर, तो ये यही देता है कि जो दुनिया को नियंत्रित करने के लिए सैन्य शक्ति का उपयोग किया जाता है, ठीक है। इस ये चीज़ है, यूएनओ भी काफ़ी हद तक उसमें मदद करता है। अब देखिए आगे है कि दिए गए जो गद्यांश है उसको पढ़िए और आने वाले प्रश्न को उत्तर दीजिए। तो गद्यांश यानी कि जो पैसेज है वो तो मैं पढ़ूंगा नहीं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आ, मतलब डायरेक्ट मैं आंसर बता देता हूँ, अगर आप वो पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ लीजिएगा, इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, हिंदी में आपने देखा होगा कि नहीं देखा होगा। चलिए मैं हिंदी में भी दिखा देता हूँ धीरे धीरे से स्क्रॉल करके। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, मैं डायरेक्ट आंसर इसका आपको बता दूंगा, ठीक है। ये देखिए, वीडियो को पॉज कर करके ये पढ़ सकते हैं आप, पढ़ना चाहे तो। अब चलिए मैं डायरेक्ट जो है सो कि क्वेश्चन आंसर्स पे चलता हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा बावनवा क्वेश्चन कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत का विभाजन बहुत दर्दनाक था, दर्दनाक था क्यों, ये ऐसा क्यों साबित हुआ, हमारा बावनवा क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे। तो इसका जो सही उत्तर है कि डी वाला सही उत्तर है कि यह जनसंख्या का सबसे बड़ा और सबसे अचानक अनियोजन और दुखद हस्तांतरण था। एक तरह से पलायन एक, एक जगह से दूसरी जगह था, इसीलिए बहुत ज़्यादा भयानक था। बावनवें क्वेश्चन का आंसर है ये। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, तिरपन क्वेश्चन है हमारा, तिरपनवा क्वेश्चन कि विभाजन के मार्ग में कौन सी बड़ी कठिनाई उत्पन्न हुई थी। कठिनाई कह लीजिए, कठिनाइयाँ कह लीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो 53 का जो आंसर होगा आपका ये डी वाला होगा, यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि ब्रिटिश भारत में मुस्लिम बहुल क्षेत्रों की एक भी पट्टी नहीं थी और सभी मुस्लिम बहुल क्षेत्र पाकिस्तान में रहना चाहते थे। इस तरह से आप इसका आंसर दे सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, चौवनवा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि भारत प्रादेशिक क्षेत्र की दृष्टि से बहुत बड़ा राष्ट्र होता है, ठीक है। भारत ने विश्व परिदृश्य में अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई होगी, ये पूछ रहा है हमसे, ठीक है। तो चौवनवें प्रश्न का जो आंसर है आपका सी वाला, दोनों ही सही है। विश्व में भी अच्छा नाम कमाया है भारत ने और कह सकते हैं अच्छी भूमिका निभाई है और प्रादेशिक क्षेत्र की दृष्टि से भी बहुत बड़ा राष्ट्र है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, पचपनवा प्रश्न है कि पाकिस्तान के निर्माण के कारण क्या हुआ। कारण के रूप में गलत कथन का सही चयन करना है आपको, यानी कि इस कारण के रूप में गलत कथन का आपको चयन करना है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दे रखे हैं आपके, तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों ये बी वाला है। 1940 के दशक में कई राजनीतिक घटनाक्रम हुए थे हमारे, ठीक है। तो ये आप इसका सही उत्तर लगा देंगे। आगे चलते हैं, अगला है कि दिए गए जो गद्यांश है या पैसेज है उनको पढ़ करके आंसर देना है। तो पढ़ना चाहे तो आप पढ़ लीजिए, मैं डायरेक्ट आंसर आपको दूंगा इसका, ठीक है। इंग्लिश में भी आप पढ़ सकते हैं, इंग्लिश का पेपर डाउनलोड करना तो और ईजी है। छप्पनवा प्रश्न है आपका ये, छप्पनवा प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि पहले उपयोग नहीं की नीति के समीक्षा और परिवर्तन क्यों किया गया। छप्पनवा प्रश्न है हमारा। तो इसका सही उत्तर है भारत की क्षेत्रीय और राष्ट्रीय सुरक्षा को सर्वोपरि रखने के लिए कि हम पहले परमाणु परि मतलब परमाणु जो बम है उसका यूज़ नहीं करेंगे। इस तरह से कोई भी परमाणु बम ले लीजिए या वॉर ले लीजिए कि पहले हम नहीं करेंगे, कोई अगर करता है तो हम अपनी आत्मरक्षा के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए करेंगे कोई भी चीज़, भारत ये कहता है। संतावनवा प्रश्न, फिफ्टी सेवन वाला जो प्रश्न है हमारा, फिफ्टी सेवन प्रश्न, संतावनवा प्रश्न कि भारत में अपना मतलब भारत ने अपना स्थान सुनिश्चित करना चाहता है, तो कहाँ सुनिश्चित करना चाहता है भारत अपना स्थान? तो इसका सही उत्तर है आपका ये फर्स्ट वाला, यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अंदर अपना स्थान जो है सुनिश्चित करना चाहता है। आगे चलते हैं, अंठावनवा प्रश्न देखिए। अंठावनवा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि सीटीबीटी के लिए कौन सा सही विकल्प है? अंठावनवा प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर है व्यापक परीक्षण प्रतिबंध संधि। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए 59 यानी उनसठवां प्रश्न है हमारा कि भारत की परमाणु नीति निम्नलिखित में से, मतलब भारत की जो परमाणु नीति है निम्नलिखित में से अपने संकल्प को दोहराती है। क्या दोहराती है? फिफ्टी नाइन्थ वाला, तो इसका सी है आंसर, निशस्त्रीकरण और क्षेत्रीय शांति की स्थापना करना, ये चीज़ दर्शाता है। आगे चलिए, अगला प्रश्न है आपका साठवां प्रश्न। साठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारतीय विदेश नीति का एक विस्तृत श्रृंखला श्रृंखला द्वारा संचालित है, कारकों की गलत को पहचानो, मतलब पहचान कीजिए, इस तरह से है। तो इसका जो सही उत्तर है साठवें का वो है आपका सी, अलायंस बिल्डिंग, ठीक है, ये चीज़ है। तो बस बच्चों यही था आपका सैंपल पेपर। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। बच्चों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत मेहनत लगा इस वीडियो को बनाने में, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।